हेलो दोस्तों मैं नयंद कुमार श्वाकत करता हूँ अपने ऑनलाइन इस्टडी यूट्यूब चैनल में दोस्तों मैं आज आपको एक कहानी सुनाने वाला हूँ मुर्गा की अकल ठीकाने दोस्तों अगर ये कहानी अच्छे लगे तो लाइक करेगा दोस्तों में सेर करेगा एक समय की बात है एक गाव में धेर सारे मुर्गा रहते थे गाव के बच्चे ने किसी एक मुर्गे को तंग कर दिया था मुर्गा परशान हो गया उसने सोचा अगले दिन सुबह मैं आवाज नहीं करूँगा सब सोते रहेंगे तब मेरी एहमियत सबको समझ आएगी और मुझे तंग नहीं करेंगे मुर्गा अगली सुबह कुछ नहीं बोला सबी लोग समय पर उठकर अपने अपने काम में लग गए इस पर मुर्गे को समझ में आ गया कि किसी के बिना कोई काम नहीं दुख सकता सबका काम चलता रहता तो दोस्तों इससे क्या सिच्छा मिलती है घमंड नहीं करना चाहिए आपकी अहमियत लोगों को बीना बताया पता चलता है अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगे वीडियो उसको लाइक कर दीजिए दोस्तों में सेर कर दीए मिलता है गलब बड़ी बत तक ले बाबा